जय हिंद, जय भारत दोस्तों। अब हम समझते हैं उपवन किसे कहते हैं, उद्यान किसे कहते हैं, बाग किसे कहते हैं और पार्क किसे कहते हैं। तो यहाँ पर आप गौर कीजिएगा और बड़े ही आराम से मैं आपको समझाऊंगा। तो गाइज आप सबको बिल्कुल आसानी से दिख रहा होगा उपवन। और गाइज उपवन को हिंदी में उद्यान भी, हिंदी में तो उपवन है ही। गाइज उपवन को और भी हम नाम से कह सकते हैं उद्यान या बाग, और इंग्लिश में कहें उपवन को तो पार्क, ओके। और इंग्लिश में और होता है उपवन का garden होता है, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर आप देख रहे हैं कि उपवन को हम क्या कह सकते हैं, और भी उद्यान भी कह सकते हैं, बाग भी कह सकते हैं, कह सकते हैं, और इंग्लिश में पार्क भी और garden भी। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ ख्याल रखना है, ओके। और ये चीज़ आपको पता भी होगा। तो यहाँ पर आप बात आ जाती है कि उपवन किसे कहते हैं। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, लिखा हुआ है कि वन्य प्राणियों, वन्य प्राणियों कहने का मतलब कि जंगल में जंतुओं। तो जंगल में जंतु कौन कौन रहते हैं, तो यहाँ पर नीचे देखिए जैसे में लिखा हुआ है खरगोश, जी हाँ गाइज खरगोश, हिरन, बारहसिंघा, चितल सिंह, बाघ, हाथी, ये सब कहाँ रहते हैं, तो ये सब वन्य प्राणी हैं, ओके। तो ये सब वन्य प्राणी हैं। तथा पंछियों, पंछियों समझ रहे हैं ना, जैसे मोर हो गया, उल्लू हो गया, गौरिया हो गया, कौवा हो गया, तो ये सब हमारे पंछी हैं। तो इन सबको सुरक्षा के लिए बनाए गए स्थल, स्थल कहने का मतलब जगह, यानी जगह ना कह करके हम कह सकते हैं स्थान को हम कहते हैं उपवन, यानी कहे तो उद्यान कहते हैं, बाग कहते हैं, यानी इजीली कहे तो पार्क कहते हैं, ठीक है। तो गाइज आपको आ गया होगा कि उपवन हम किसे कहते हैं, यानी आपसे ये पूछा जा सकता है उपवन किसे कहते हैं, उद्यान किसे कहते हैं, बाग किसे कहते हैं और पार्क किसे कहते हैं। तो आपको ख्याल रखना है गाइज कि वन्य प्राणियों, वन्य प्राणियों यानी जंगल में रहने वाले जंतुओं तथा साथ ही पंछियों को सुरक्षा यानी बचाने के लिए बनाए गए स्थल, बनाए गए वहाँ जमीन को ही हम कहते हैं उपवन, यानी उद्यान, बाग, इंग्लिश में कहे तो पार्क कहते हैं, ओके। तो गाइज यहाँ पर आप समझ गए होंगे कि उपवन किसे कहते हैं, उद्यान किसे कहते हैं, बाग किसे कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर यह है परिभाषा, आप बिल्कुल समझ सकते हैं, ठीक है। तो गाइज यहाँ पर आपको यहाँ पर डाउट क्लियर हो गया होगा ये कि ये सबका मतलब सेम ही होता है, ओके। तो चलिए आज के video में इतना ही, मिलते हैं अगले दिन और एक नए video के साथ। तब तक के लिए बने रहिए और जुड़े रहिए। Bye bye, take care, best of luck.